Aam Aadmi party को बूस्टर डोज लग गया है। आप कहेंगे बूस्टर डोज लग गया है, पंजाब में सरकार बनाने के बाद ये बूस्टर डोज ही तो है जो chhattisgarh की राजधानी रायपुर में ये इतना बड़ा जन समर्थन आपको दिखाई दे रहा है सड़क में। और आज aam aadmi party के बड़े नेता कौन हैं जो यहाँ पहुँचे हैं और किस उद्देश्य से पहुँचे हैं, ये सब कुछ आपको मैं बताऊंगा। लेकिन पहले इस भीड़ को देखिए और समझिए कि aam aadmi party का ये बूस्टर डोज कैसे chhattisgarh में असर डाल रहा है। गोपाल राय जी हमारे साथ हैं, दिल्ली सरकार में मंत्री। सर, ये बताइए कि ठीक ठाक चल रहा है सब?
ज़्यादा ही ठीक चल रहा है।
अच्छा, कैसे?
पंजाब की जीत के बाद chhattisgarh में सबसे ज़्यादा लोग पार्टी से जुड़ने के लिए रिस्पॉन्स कर रहे हैं। हर, चाहे वो सरगुजा का क्षेत्र हो, बस्तर हो, जगदलपुर हो, चाहे वो दुर्ग हो, चाहे वो बिलासपुर हो, रायगढ़ हो, पूरे chhattisgarh से लोग aam aadmi party से जुड़ रहे हैं। लोगों का एक ही कहना है कि हमने कांग्रेस को भी मौका दे के देख लिया, भाजपा को भी मौका दे के देख लिया, एक बार हम चाहते हैं कि chhattisgarh में भी दिल्ली पंजाब की तरह बदलाव।
विजय यात्रा मैं देख रहा हूँ, संदेश देना भी चाहिए, सियासत भी यही कहती है। लेकिन पिछली बार भी मैंने आपकी मेहनत देखी थी, इसी साइंस कॉलेज मैदान में आप arvind kejriwal को लेकर आए थे और बहुत बड़ी जनसभा हुई थी, लेकिन पॉइंट नाइन परसेंट अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एक परसेंट वोट भी आपको नहीं मिला था।
नहीं, लोगों का पिछली बार दो बातें थीं। एक बात तो ये था लोगों के मन में कि कहीं वोट बट ना जाए और भाजपा को लोग हटाना चाहते थे। पिछली बार लोगों ने भाजपा को हटाने के लिए वोट दिया था, लेकिन पिछले तीन साल से ज़्यादा गुजर गए, जिस तरह से कांग्रेस ने लोगों को निराश किया है, तीन साल से कांग्रेस केवल इसी रस्सा कस्सी में उनका शीर्ष नेतृत्व लगा रहा कि कुर्सी मुख्यमंत्री की इधर रहेगी कि उधर रहेगी।
बच गई है अब, कह तो रहे हैं सेफ जोन में पहुंच गए हैं।
कब तक ये पता नहीं, कब तक ये पता नहीं, इसलिए चिंता वही है, इसलिए वो चिंता वही रही है कि बची कि गई कि आई कि गई।
हाँ,
लोग निराश हैं। जो वादे थे नब्बे प्रतिशत वादे आज अधूरे पड़े हुए हैं।
लेकिन गोपाल जी मैं आपको रोक रहा हूं, उनका धान, उनका गोबर, गांव, गरीब किसान, वो तो कहते हैं भूपेश बघेल जी और कांग्रेस के लोग कहते हैं कि ये कांग्रेस मॉडल नहीं, chhattisgarh में भूपेश मॉडल है ये, और इसका विस्तार और इसकी कॉपी जो है दूसरे राज्य के लोग कर रहे हैं। अब उस मॉडल को कैसे आप परास्त करेंगे?
आप chhattisgarh के किसी भी स्कूल में चले जाइए, आपको इनका मॉडल दिख जाएगा। क्या तस, तब, तब
आत्मानंद बना रहे हैं आपके जैसे, दिल्ली जैसे स्कूल बनाए हैं इन लोगों ने।
इसलिए chhattisgarh लोग कह रहे हैं कि अगर chhattisgarh दिल्ली के प्रभाव में आके एक आत्मानंद बनाए तो chhattisgarh में aam aadmi party आएगी तो हर गांव में आत्मानंद बन जाएगा।
क्या लगता है आपको कि कांग्रेस बीजेपी के नेता भी कह रहे हैं, गोपाल भैया नमस्ते, कुछ लोग आ रहे हैं संपर्क?
देखिए, बहुत सारे लोग संपर्क में हैं।
बहुत तरह से लोग चाहते हैं, लेकिन सब लोगों को हम बात कर रहे हैं, लेकिन जो ईमानदार लोग हैं, जो आगे बदलाव के लिए काम करना चाहते हैं, ऐसे लोगों को हम पार्टी में लेंगे। तमाम प्रोफेशनल पार्टी ज्वाइन करने के लिए संपर्क कर रहे हैं। तो जो लोगों में एक संकल्प है कि हम chhattisgarh में बदलाव करेंगे, उसी तरह के लोगों को हम पार्टी में शामिल करेंगे, आम आदमी को शामिल करेंगे। क्योंकि अभी तक जो दिल्ली और punjab का संदेश है वो ये कहता है कि आम आदमी जब इकट्ठा होगा तभी बदलाव हो सकता है।
chhattisgarh के एक व्यक्ति को आपने राज्यसभा भेज दिया है punjab से, क्या संदेश है? ये संदेश यही है क्या कि chhattisgarh में हम आ गए हैं?
नहीं, chhattisgarh में तो हम आ ही गए हैं। और जहाँ तक संदीप पाठक जी को राज्यसभा भेजने का सवाल है, उन्होंने काफ़ी समय से पार्टी के लिए ग्राउंड वर्क किया है और punjab के चुनाव में उनकी एक अहम भूमिका थी, जिसकी वजह से वहाँ वॉलंटियर्स की एक डिमांड थी कि जिन्होंने ग्राउंड पे काम किया है उनको राज्यसभा भेजा जाए। और ये हमारे लिए खुशी की बात है कि वो chhattisgarh से आते हैं।
तो ये गोपाल राय थे और युवा विधायक देखिए ये बुराड़ी से संजीव झा जी भी हैं। झा साहब विधानसभा छोड़ के राज्य संभालने निकले हैं।
देखिए, मुझे ये लगता है कि लोगों की उम्मीदें हैं। आ, दिल्ली में पाँच साल के काम, दिल्ली में arvind kejriwal की मॉडल ऑफ गवर्नेंस, उसकी punjab में मुहर। अब हर एक राज्य की जनता चाहती है कि जो मॉडल ऑफ गवर्नेंस दिल्ली को मिला वो मॉडल ऑफ गवर्नेंस हमें भी मिलना चाहिए। अब punjab में उस मोहर, उस मॉडल गवर्नेंस की मोहर लगी है। तो मुझे ये लगता है कि ये लोग चाहते हैं और हम सब लोग aam aadmi party को, आम आदमी संगठन को मजबूत करने के लिए और ये मैसेज देने के लिए कि पूरी मजबूती के साथ अब aam aadmi party chhattisgarh में है।
संजीव भाई दो दिन से मीटिंग कर रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं और गोपाल जी का तो बड़ा पुराना नाता है, हम लोग देखते आए हैं, कवर करते आए हैं। आपको क्या समझ में आया? कुछ गुंजाइश है कि आओ घूमो टहलो निकल लो?
देखिए, पूरी गुंजाइश है। punjab में भी जाकर arvind kejriwal जी ने यही कहा कि आपने कांग्रेस को देख लिया, आपने अकाली को देखा, आपने बीजेपी को देखा, उनके पास कोई अब नया आइडियाज़ नहीं है, हमें एक मौका दीजिए। हमने दिल्ली में उसको इम्प्लीमेंट किया, हमारे पास टेस्टेड मॉडल है। chhattisgarh में यही कह रहे हैं कि आपने कांग्रेस को देख लिया, आपने बीजेपी को देख लिया, आप पंद्रह साल से बीजेपी से परेशान थे, आपने कांग्रेस को मौका दिया, आपने कांग्रेस को भी देख लिया, अब उनके पास कुछ नया आइडियाज़ नहीं है, हमारे पास आइडियाज़ है, हमने इंप्लीमेंट करके दिखाया है। केजरीवाल मॉडल ऑफ गवर्नेंस की चर्चा खूब हो रही है, दिल्ली के सरकारी स्कूल पे छूट जाए,
भूपेश मॉडल ऑफ गवर्नेंस की भी चर्चा यहाँ खूब हो रही है गांव में।
ये भूपेश जी खुद कह रहे हैं।
धान अट्ठाईस सौ, पच्चीस सौ, गोबर, गोबर से लकड़ी, गोबर से गुलाल।
ये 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 हाँ हाँ, शिक्षा का क्या होगा, स्वास्थ्य का क्या होगा, रोजगार का क्या होगा। देखिए, arvind kejriwal kejriwal of model governance पूरा एक पूरा पैकेज है। आपने अभी कहा कि कुछ नकल करने की कोशिश भूपेश जी यहाँ कर रहे हैं, लेकिन नकलची तो नकलची होता है ना, ओरिजिनल आ गया है, अब ओरिजिनल के साथ जाइए आप।
तो देखिए, ये तमाम नेता हैं aam aadmi party के वरिष्ठ, लेकिन मैं एक बार फिर से तस्वीर दिखा दूं, दुर्गेश जरा दिखाइए, जहां तक आपकी नज़र जाएगी वहां aam aadmi party के कार्यकर्ता हैं और एकदम जोश से लबरेज हैं। मानिए सरकार chhattisgarh में भी बना रहे हैं। फिलहाल punjab सरकार बनाने के बाद जो aam aadmi party के नेता कार्यकर्ता हैं chhattisgarh में, उनका जो आत्मविश्वास है वो ये कह रहा है कि कहीं ना कहीं गुंजाइश तो तलाशने ये निकल ही पड़े हैं। कैमरा पर्सन दुर्गेश साहू के साथ ज्ञानेंद्र तिवारी, A B P news, Raipur.